हेलो एवरीवन, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि आज की वीडियो में हम लाइट एंड डार्क साइड पे बात करेंगे। तो ये रहा मेरा Portrait जो मैंने कल ही बनाया है, आप देख सकते हो। ये मैंने 300 जीएसएम का पेपर यूज़ किया है, ये जो कि काफ़ी बहुत अच्छा है। ये ये मेरा डोम्स का पेंसिल कलर, ये भी बहुत अच्छा है। उसके बाद हम मैंने स्केच कर लिया और मैंने लाइट shades को कलर करना स्टार्ट कर दिया है। जहाँ जहाँ लाइट shades है उसको मैं पहले जज करके कलर कर लिया हूँ। लाइट साइड कलर करने के बाद फिर डार्क साइड की ओर आते हैं और फिर डार्क साइड को कलर करना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए मैं कलर करना स्टार्ट कर रहा हूँ। लाइट और डार्क का कॉम्बिनेशन ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट रखता है ना, ये हमारे फेस के कर्व को सही से दिखाता है। आप देखे होंगे कभी भी कि कहीं जहाँ डार्क होता है वहाँ डीपनेस पता चलती है। लाइट कलर फील करने से अपर लेयर पता चलता है। Painting को लेयर वाइज करना चाहिए, ये नहीं कि एक बार में ही डार्क कर दें और एक बार में ही लाइट, वो ऐसा नहीं होता। हमें time to time layer wise work करना चाहिए। और वाइट कलर यूज़ करते हैं हम ब्लेंड करने के लिए। अगर पेंसिल का स्टॉक जो होता है वो दिखता है पेपर पे, उसको ब्लेंड करना हो तो उसके लिए फिर हम वाइट कलर यूज़ करेंगे। अब कुछ और डिटेल ऐड करते हैं फेस पे, जैसे कि बियर्ड, आइस। थोड़ा पकड़ने में प्रॉब्लम हो रही थी और वो डिटेल वर्क है, इसलिए मैंने उसको रिकॉर्ड नहीं कर पाया। ये देखिए कैसे बियर्ड बनाते हैं, स्टॉक वाइज हल्का हल्का। मैं ये नहीं कि एक बार में मैंने पूरा का पूरा डार्क कर दिया, मैं हल्का हल्का पेंसिल से उसको लेयर बाय लेयर डार्क कर रहा हूँ। इससे क्या होता है ना, डीपनेस पता चलती है हेयर की, एक के ऊपर एक फोल्ड, वो लाइट डार्क वो दिखता है इसमें। अब इसके बाद हम ब्लेज़र बनाएंगे। ब्लेज़र बनाने के लिए मैंने चारकोल यूज़ किया। चारकोल यूज़ करने का रीज़न ये था ना कि पेंसिल कलर अगर यूज़ करता इतना तो टाइम भी काफ़ी लगता और वो डीपनेस नहीं आ पाती। जो ब्लैक चारकोल का जो डार्कनेस होता है वो कुछ और ही बात रहता है इसका। I love this. Charcoal में हमें ये ध्यान देना होता है ना कि फैले नहीं, इसके लिए थोड़ा थोड़ा पार्ट को कलर फील करें, चारकोल फील करें, उसके बाद फिर उसको ब्लेंड कर लें। एरिया देख ले कि कौन किधर से कर्व है और उसको फिर मर्ज करें, ब्लेंड करें। और ब्लेंड करने के बाद आप देख सकते हैं ये ऐसा कुछ दिखेगा। ब्लेंड करने के लिए आप सॉफ्ट कॉटन ईयरबड जो होता है वो यूज़ कर सकते हैं या फिर ब्लेंडर यूज़ कर सकते हैं। ब्लेंडर अच्छा होता है पर सस्ता में अगर आपको यूज़ करना है तो आप वो ईयरबड कॉटन भी यूज़ कर सकते हैं। एक चीज़ का हमेशा ध्यान दें कि Painting जो भी आप बना रहे हो, स्केच बना रहे हो, Portrait बना रहे हो या कुछ भी आप बना रहे हो, नीटनेस रहना चाहिए, सफाई का ध्यान रखें।
क्योंकि वाइट पेपर पे बना रहे हो आप तो ज़ाहिर सी बात है कि वो फैलेगा, बट नीटनेस पे ध्यान दें। ये देखिए, ये मेरा Portrait कंप्लीट हो चुका है, जो कि कुछ ऐसा है Realistic portrait. कलर फिलिंग का काम हो जाने के बाद हम इस पर अब स्प्रे यूज़ करेंगे। स्प्रे fixer है ये, ये fixer जो कि ढाई सौ रुपये की है ये बोतल एक, दो सौ एम एल इसमें रहता है। ये बेसिकली यूज़ करते हैं हम पेस्टल कलर में, चारकोल और पेंसिल। ये स्प्रे फिक्स करने के काम में आता है। जो भी हम कलर करते हैं, चारकोल करते हैं, वो फैल जाता है, तो इसका स्प्रे करने के बाद वो फैलता नहीं है, वो वहाँ पे फिक्स हो जाता है। तो इसमें मैंने पहले से कर रखा है स्प्रे एक बार, पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे करना है। स्प्रे करने के लिए कभी भी ये चीज़ का ध्यान रखें कि सामने से नहीं करना, नियर नहीं, सामने से करने से क्या होता है ना कि वो पैच आ जाता है, धब्बा धब्बा, वो प्रेशर के कारण वहाँ का चारकोल हट जाता है। इसलिए स्प्रे यूज़ करने के लिए हम डिस्टेंस मेंटेन करते हैं, सामने से यूज़ नहीं करना है, याद रखें कभी भी। ऐसा डिस्टेंस बनाएँ जो कि डायरेक्ट प्रेशर ना आए Portrait पे। तो ये मैंने स्प्रे करना स्टार्ट कर रहा हूँ। और ये नहीं कि आप एक जगह ही पूरा स्प्रे कर दे बहुत सारा, इससे क्या होगा, ज़्यादा गीला हो जाएगा आपका वर्क। ये मैंने स्प्रे कर दिया, हालांकि वो पहले से गीला था, ड्रॉपलेट्स आ गए हैं डॉट डॉट से, ये ड्राई होने के बाद ठीक हो जाएंगे। ये आप देख सकते हैं मेरा Portrait कुछ ऐसा है। होप आपको ये पसंद आया हो। कैसा लगा आपको ये Portrait, ये आप बताओ, मेरा वर्क कैसा लगा। ये मेरा कमीशन वर्क है जो कि मैंने शिफ्ट कर दिया था और ये कस्टमर के पास। होप इनको ये पसंद आया हो। मैंने जिसकी ये Portrait बनाई है, जिसकी मैंने तस्वीर बनाई है, वो इस दुनिया में नहीं है। भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। ये Portrait खुल गया है। सो आपको ये कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, अपना रिव्यू ज़रूर दें मुझे, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा और आगे वीडियो बनाने और Portrait पे वर्क करने की। नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे स्किन कलर कैसे बनाते हैं, कौन-कौन सा कलर यूज़ होता है स्किन कलर में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। Thank you, have a nice day.